नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kishan balcony garden YouTube channel पर। चलिए दोस्तों, आज मैं आपको अपने गार्डन में जो मैं समर की प्रिपरेशन कर रहा था उसका अपडेट दिखाने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं दोस्तों क्या अपडेट है। तो ये सामने आप देख रहे हैं दोस्तों, ये पहले मैं बालकनी में गार्डनिंग करता था, लेकिन बालकनी में धूप ना आने के चक्कर में जो है मुझे अपना ट्रांसफ़र करना पड़ा। मतलब कि मैं छत में आ चुका हूँ अब टेरिस गार्डनिंग करने। मेरी छत दोस्तों तीसरी मंजिल पर है, इसलिए मैं छत पे गार्डनिंग करना पसंद नहीं करता था पहले, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मेहनत ऊपर मतलब नीचे से ऊपर मिट्टी विट्टी लाना मुश्किल हो जाता था। लेकिन अब मजबूरी के कारण आ गए हम टेरिस में, और टेरिस में हमेशा धूप रहती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये देखिए चंपा का पौधा है दोस्तों ये। तो अभी तो फ्लावरिंग नहीं कर रहा है क्योंकि अभी इसका सीज़न नहीं है, समर सीज़न जैसे आएगा फरवरी के बाद तो ये फ्लावरिंग करना शुरू कर देगा। ये पौधा दोस्तों हार्डवुड है। इस टाइप के प्लांट्स आपको अपने गार्डन में ज़रूर लगानी चाहिए जो कि थोड़े मैच्योर हो, एक तरह से ट्री का लुक देना, तो ये आपके गार्डन को और खूबसूरती से भर देते हैं। तो आप इस तरीके के प्लांट्स ज़रूर लगाइए। और आप नीचे ही देख रहे हैं इसमें जो मैरीगोल्ड के फ्लावर, ये सब जो मैंने अपने घर में से ही ग्रो किए हैं, जो घर में पूजा पाठ वाले फूल आते हैं ना दोस्तों, उसको ही आप ऐसे फेंके ना, उसको ऐसे आप उगा सकते हैं। ये देखिए मैंने इस ग्रो बैग को रेडी करा है आटे के कट्टे से, और मैंने इसमें सॉइल मिक्स कैसे भरा है, नीचे किचन वेस्ट कंपोस्ट डाल दिया है, सूखी पत्तियाँ, ऊपर से अपने जो है मिट्टी वगैरह डाल दिया है। और इसमें मैंने ना मेथी बो रखी है फिलहाल। देखिए यहाँ से आपको जर्मिनेशन भी दिख रहा होगा। तो अभी आप जनवरी फर जनवरी तक, जनवरी में मेथी उगा देंगे ना तो आपको फरवरी के पंद्रह तारीख तक मिल जाएगी। दोस्तों ये जो पत्तेदार सब्जी होती है जल्दी से हार्वेस्ट होने के लिए तैयार हो जाती है, तो आप ऐसे उगा सकते हैं। और समर में मैं इनमें कुछ और लगाने वाला हूँ। और ये जो बैग दिख रहे हैं ये भी मैंने वेस्ट मटेरियल से बनाया है, और इसमें मैंने भी मिट्टी विट्टी भर के फिल कर रखे है। जैसे ही समर्स की फरवरी की पंद्रह तारीख आएगी उसके बाद मैं ना इसमें जो है बीज लगाने वाला हूँ। समर्स के लौकी करेला जो भी लगाऊंगा आपके साथ शेयर कर दूंगा। और ये जो ग्रो बैग देख रहे हैं, मैंने ये बड़े से जो गर्मियों में हम बेल वर्गीय सब्जी लगाते हैं ना लौकी वगैरह, उनके लिए बड़ा ग्रो बैग चाहिए होता है। यदि हम उन्हें इस टाइप के छोटे छोटे ग्रो बैग में लगाएंगे ना तो क्या होगा, वो एक दो फल देकर ही ख़त्म हो जाएगी। इससे अच्छा आप बड़ा ग्रो बैग लीजिए। तो मैंने इसमें फ़िलहाल तो अभी मैंने मिर्ची बो रखी है, लेकिन पंद्रह फरवरी के बाद मैं इसमें अपने लौकी लगाने वाला हूँ। और इस टाइप के ग्रो बैग में आप जो है करेले लगा सकते हैं। करेले छोटे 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 में भी चल जाते हैं, लेकिन लौकी, तोरी, कद्दू, इन सब के लिए थोड़ा बड़ा ग्रो बैग चाहिए, पच्चीस बाई पच्चीस का मेरे हिसाब से तो। और ये देखिए ये सभी मैंने ग्रो बैग बना रखे हैं, और इसको मैंने ढक के रखता हूँ क्योंकि मैंने इसे भी टमाटो की सीडलिंग कर रखी है, अगेती फसल लगा रखी है अपने घर के टमाटो से, तो इसे मैं ढक के रखता हूँ क्योंकि रात को दोस्तों ओस गिरती है। वैसे अब तो धूप आना शुरू हो चुकी है, लेकिन अभी तो ओस गिरती है रात को, इसलिए मैंने इसे ढक के रख दिया है। और यहाँ देखिए कुछ कुछ आपको जर्मिनेशन भी दिख रहा होगा, तो आप इस तरीके से घर के टमाटर से भी उगा सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने मेथी उगाई है। और ये देखिए दोस्तों ये ब्रिंजल का पौधा आप देख रहे हैं ना, ये मैंने कटिंग से तैयार किया है, ये दोनों पौधे आपको दिखाता हूँ। ब्रिंजल का पौधा कटिंग से बहुत ही खूबसूरती से तैयार हो जाता है। तो ये देखिए मैंने कटिंग से तैयार किए, दोनों के दोनों एकदम ग्रोथ में ले चुके हैं अपने आप में। और जैसे ही गर्मी का सीजन शुरू होएगा ये और तेज़ी से ग्रोथ करेंगे दोस्तों। और यहाँ पे भी देखिए मैंने कटिंग से लगा रखा है। और नीचे आप देख रहे हैं ना, इसमें मैंने मैंने मल्टीपल क्रॉपिंग कर रखी है। अब धनिया नीचे मैंने उगाया था, अब तो ये ख़त्म सा हो गया है क्योंकि मैंने तीन चार महीने से पत्ते तोड़ चुका हूँ, तो इसमें दोबारा बो दूँगा। नीचे ऐसे ना आप बड़े बड़े गमलों के नीचे भी आप कुछ ना कुछ लगा सकते हैं। और ये देखिए दोस्तों, ये भी मैरीगोल्ड का पौधा है जो कि मैंने अपने घर के उससे उगाया है। तो आप इस तरीके की जो कबाड़ से जुगाड़ कर सकते हैं और पौधे लगा सकते हैं। देखिए तुलसा जी, ये जो है दोस्तों राम तुलसा जी, इनके पत्ते हरे रहते हैं। आप लोग सोच रहे होंगे पत्ते लाल क्यों हो जाते हैं आपके प्लांट्स के। जब मौसम बदलता है तो जैसे अब गर्मियों से सर्दियों में हमारा मौसम गया था तो तुलसी जी के पत्ते एकदम लाल हो गए थे। ये पौधा नुकसान कुछ नहीं है, ये बिल्कुल हेल्थी पौधा है। ये अपने आप को सर्दियों से प्रोटेक्ट करने के लिए अपने आप को जो है बदल रहा है। ये जैसी गर्मी आएंगी ना, आप देखेंगे सारे पत्ते एकदम से हरा होना शुरू हो जाएंगे। देखिए कुछ कुछ हरे होना शुरू भी हो चुके हैं। तो ये अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहा है, इसकी कोई डरने वाली बात नहीं है। और यहाँ पे मेरे पास तुलसा जी का तीन से चार कलेक्शन है, तीन से चार पौधे मैंने लगा रखे हैं और कम से कम ये तीन से चार साल पुराने पौधे हैं, अभी तक चल रहे हैं। और अभी तो थोड़ा तुलसी जी थोड़ी अच्छी नहीं है, अच्छी कंडीशन में, क्योंकि दोस्तों अभी समर विंटर चल रहा है। जैसे ही समर्स आएंगे इनमें न्यू ग्रोथ होगी। तुलसी जी को आप नाइट्रोजन रिच खाद दीजिए, गोबर का लिक्विड फर्टिलाइज़र। देखिए देखिए यहाँ पे मैंने बायो एंजाइम्स बना रखे हैं। तो ये इस तरह के बायो एंजाइम्स भी बनाइए। मैं प्रवीण मिश्रा जी है जो उनके यूट्यूब के वीडियोस देखता हूँ, उनसे मैंने बहुत ही अच्छा गाइडेंस ले रखा है। तो आप उनकी वीडियो देखिए, उनसे आपको बहुत गाइडेंस मिलेगा। और बाकी जो है मैं आपके साथ समय समय पे शेयर करते रहूँगा। और ये देखिए दोस्तों, ये तुलसी जी है, ये एकदम हरी और भरी तुलसी जी थी। मेरे एक आपने पुराना वीडियो देखा होगा ना जिसमें मैंने तुलसी जी की केयर की वीडियो बनाई थी, ये वही वाली तुलसी जी के सर्दियों के कारण थोड़ा सा ऐसा कंडीशन हो चुका है। लेकिन डरिए ना, आपके कोई भी प्लांट्स यदि फ्रूटिंग नहीं दे रहा है या फिर उसकी ग्रोथ नहीं हो रही तो आप थोड़ा पेशेंट रखिए। ये नहीं कि आप डायरेक्ट उखाड़ के फेंक दे, पेशेंट रखें, वो अपना टाइम पर आने पर ग्रोथ कर देगा। ये मौसम के चेंज होने से भी होता है, तो डरने वाली बात नहीं। तो ये था दोस्तों मेरे छोटे से जो है कह ली गार्डन कह लीजिए या फिर कुछ भी कह लीजिए, उसका अपडेट। कैसा लगा वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। गार्डनिंग से जुड़ी तमाम वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये देखिए दोस्तों कनेर का पौधा, और यहाँ पे देख सकते हैं, इसे मैं पिंच करूँगा। जैसी फरवरी आएगी ना तो मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ कि फरवरी में आपको अपने प्लांट्स की जो परमानेंट प्लांट्स हैं उनकी केयर कैसे करेंगे। पिंचिंग करनी होती है फरवरी में, आपको खाद देनी पड़ती है और जो बहुत कुछ काम करना होता है फरवरी गार्डन में परमानेंट प्लांट्स के साथ, तो वो कैसे करेंगे उसके साथ आपको मैं शेयर कर दूँगा। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट सेक्शन जो है, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। तब तक के लिए नमस्कार।